36 गड़ में फेमस डिसेस की कमी नहीं है यहां का चिला फर्रा इटली डोसा चाउमिन फास्टपूर्स तो फेमस है ही है लेकिन इन सब के बीच मुंग के हलवे का कोई दोड नहीं है स्वाद के दिवानों की लैन लगती है राज़ानी रायपूर के इस दुकान में वर्सों से लोग आ रहे हैं और मुंग की हलवे का स्वाद लेते हैं दरसल मुंग के हलवे के नाम सुनते ही कई लोगों के मुह में पानी आ जाता है मौसम में थंड़क बढने के साथ ही मूंग के हलवे की दिमान भी बढने लगती है स्वाद के साथ ही पॉस्टिकता से भरपूर मूंग डाल का हलवा मुँए मिठाज घोल देता है ये स्वीट डिस बडू के साथ ही बच्चों को भी कापी लुभाती है सर्दियों में तो party function की मुंग की हलवा जान होता है अगर आपको राजधनी राइपूर में मुंग का हलवा खाना है और अगर आपकी तलास कर रहे हैं तो राजधनी राइपूर के बुढ़ा तलाप से सगर बाजार जाने वाली रास्ते पर मुंग की हलवे का दुकान लगता है पचास ग्राम मुंग हलवे की कीमत पचास रुपए है सौ ग्राम हलवे की कीमत सौ रुपए है और एक किलो मुंग डाल के हलवे की कीमत एक हजार रुपए है दुकान के संचालत सुकरेशन यादव ने बताया कि उनके गुरु नागा महराज हैं उनसे नास्ता बनाने की कला सीखे हैं यहां मुंग बड़ा दही बड़ा प्याजी बड़ा के अलावा सुद्ध घी से बना हुआ मुंग का हलवा भी मिलता है तस्वीरों में आप देख रहे हैं इस हलवे की जितनी तारीब करें कम है और इस मुंग हलवे रेशिपी को लेकर दुकान के संचालक सुग्रेशन यादव क्या कुछ कहते हैं आईए आपको सुनवाते हैं अपका नाम कहा है? मैं सुग्रेशन यादव आपसे जानना जाएंगे? आपको आप इसका दुकान लगाते हैं क्या क्या बेशते हैं मैं यहाँ पे मेरा पहला गुरु है नागा माराच मेरा मालक भी थे वो मेरे गुरु भी थे मैं उनसे एक लाशी का हूँ मोंग बड़ा, दहे बड़ा काली बड़ा सुदगी का मुंग का दाल का हलवा आपके हां का जो मुंग का हलवा है वो काफी फेमस है उसको तयार कैसे करते हैं तयार तयार वो करता हूं वाओ जी उसको सीलोड़ा में दाल का सीलोड़ा में पिसाई करता हूं उसको एकदम दिमी गती में उसका सेका ही होता ह फिए उड़की तो जैन में होने के बाद वदामी कलर होने के बाद उसमा खुवागाऊ डालता है हुआ डालने के बाद पर चासन लेकिए और नहीं के बराबर उसमें थोड़ा सा खलर भी डालना पड़ता है जले भी ग़े